खबर यूपी के प्रतापगढ़ जिले से है, जहां सोनपुर के ग्राम प्रधान समेत 50 लोगों पर लाठी डंडा और असलहे के बल पर घर में घुसकर तोड़फोड़ और लूटपाट करने का गंभीर आरोप किया गया। मामले की पुलिस से शिकायत, पुलिस ने शुरू किया मामले की जांच। दरअसल जठवारा इलाके के सोनपुर गांव निवासी गिरीश चंद्र पांडे ने पुलिस को शिकायती पत्र देकर आरोप लगाया है कि 8 जून को गांव के प्रधान सलमान खान पुत्र याजुद्दीन, रिजवान खान मुकीम और 40-50 अन्य साथियों के साथ पहुंचकर लाठी डंडे और कुल्हाड़ी के साथ देसी कट्टे के साथ घर पर चढ़ाए और उनकी मां बहन बेटियों को गाली देना शुरू कर दिया। घर में तोड़फोड़ किया, घर वालों को जिंदा जलाने की धमकी दी और दरवाज़ा तोड़कर घर में घुसकर लूटपाट भी किया। आरोप है कि इस दौरान घर की महिलाएं सहम गई और किसी तरीके से घर के पीछे वाले दरवाजे से भागकर अपनी जान बचाई। घर का मुख्य दरवाजे का गेट तोड़कर यह सभी लोग अंदर घुस गए और औरतों के गहने भी उठा ले गए। सारी खिड़कियां, शीशे, दरवाजे और अन्य उपयोगी घरेलू सामान बाहर खड़ी गाड़ी में भी तोड़फोड़ किया और डीजल डालकर फूंकने का भी प्रयास किया गया। इनके हाथों में आरोप है घातक हथियार और इनकी उग्रता को देखकर सभी लोग हैरान थे। गांव के अन्य घरों में भी तोड़फोड़ किया गया है और महिलाएं इसकी वजह से डरी सहमी हुई हैं और पलायन कर रही हैं। बता दें कि यह सब कुछ हुआ maulana farooq की हत्या के बाद, जब भारी संख्या में लोग एकत्रित हो गए तो कई घरों में तोड़फोड़ किया है, जिसकी वजह से गांव के करीब करीब सभी लोग पलायन कर चुके हैं। बता दें कि maulana farooq की हत्या के बाद उग्र भीड़ ने कई घरों में तोड़फोड़ किया था। हालांकि पुलिस की सक्रियता से गांव के कई लोगों की जान बच सकी और आगजनी जैसी घटना होने से बाल बाल बच गया। पीड़ित गिरीश चंद्र पांडे ने आरोप लगाया है कि कभी भी गांव के प्रधान सलमान द्वारा उनकी और उनके परिवार वालों की हत्या भी कराई जा सकती है। इसके लिए उन्होंने लिखित शिकायत जेठवारा थाना पुलिस के अलावा प्रतापगढ़ के उच्च अधिकारियों से भी किया है। उन्होंने एक वीडियो भी जारी किया है जिसमें साफ तौर पर यह दिखाई दे रहा है किस तरीके से कई हिंदू घरों में तोड़फोड़ किया गया है और लगातार गांव के लोग पलायन कर रहे हैं। गांव में सन्नाटा पसरा हुआ है और आज भी पूरे गांव को छावनी में तब्दील किया गया है। बता दें कि 8 जून को maulana farooq की हत्या के बाद पहुंचे आला अफसरों से भी उग्र भीड़ की काफ़ी नोकझोंक हुई थी और इस मामले में पुलिस ने नामजद आरोपियों में से 3 आरोपी को गिरफ्तार कर अब तक जेल भेज चुकी है। बता दें कि सोनपुर गांव में एक दिन पूर्व ही प्रतापगढ़ के सपा से निर्वाचित सांसद एसपी सिंह पटेल भी पहुंचे, जिसके बाद राजनीति के गलियारों में कई सारी चर्चाएं हो रही हैं। वहीं बताया जा रहा है कि अखिलेश यादव मामले को स्वयं संज्ञान में लिए हैं और उनकी एक जांच टीम गांव में पहुंचकर जांच पड़ताल करेगी। वहीं मंगलवार को परशुराम सेना और अधिवक्ताओं ने मिलकर जिलाधिकारी को एक ज्ञापन सौंपा है, जिसमें हिंदू परिवार पर हो रही एक तरफा कार्रवाई का विरोध जताया है। जिलाधिकारी से मांग की गई है कि जो बेकसूर लोग हैं उन्हें जबरन ना फंसाया जाए और हत्यारोपियों को गिरफ्तार कर उन्हें जेल भेजा जाए। लेकिन अब सियासत धीरे धीरे सोनपुर गांव में गर्म हो रही है, जिसे लेकर पुलिस भी लगातार सक्रिय है और पूरे इलाके की मॉनिटरिंग की जा रही है। हत्या के मामले में क्या कुछ कहना है सीओ सदर का, सुनिए।
दिनांक 8 जून 2024 को थाना क्षेत्र जेठवारा अंतर्गत ग्राम सोनपुर में पैसे के लेन देन के विवाद को लेकर एक व्यक्ति की आरोपीगण द्वारा धारदार हथियार से मारकर हत्या कर दी गई थी। इस संबंध में प्राप्त तहरीर के आधार पर थाना जेठवारा में मुकदमा अपराध संख्या एक सौ उनतीस बटा चौबीस, धारा चौंतीस, एक सौ सैंतालीस, एक सौ अड़तालीस, तीन सौ दो आईपीसी के अंतर्गत अभियोग पंजीकृत किया गया था। उक्त अभिवेचना के शीघ्र अनावरण तथा अभियुक्तों की गिरफ्तारी हेतु श्रीमान पुलिस अधीक्षक महोदय प्रतापगढ़ द्वारा तीन टीमों का गठन किया गया था। इसी क्रम में पूर्व में दो अभियुक्तों को गिरफ्तार कर गिरफ्तार कर जेल भेजा जा चुका है। आज दिनांक ग्यारह छः दो हज़ार चौबीस को एक अभियुक्त चंद्रमणि तिवारी पुत्र शिवलखन तिवारी की गिरफ्तारी थाना क्षेत्र जेठवारा से की गई।